अब हम लोग स्टार्ट कर रहा है question number 56 ठीक है retirement question 56 question कहता है the balance sheet of Sindhu, Rahul and Kamlesh वर शेरिंग profits in a ratio of 3 to 3 to 4 as a 31st March 2012 was as follows तो हमें balance sheet दी भी है तीनों partners की liability side में general deserve है bill payable है loan है capital दी है तीनों partners की cash asset side में stock है investment है land building है और Sindhu का loan आ रहा है यानि हमने Sindhu को लोग दे रख रहा है आगे कहता है Sindhu died on 31st of July 2012 ठीक है तो हम अगर बात करें तो तीन partner थे मैं short में नाम लिख लूँ as Sindhu, Rahul and Kamlesh इनकी PSR इन्होंने दे रखे 3 is to 3 is to 4 यह इनकी PSR है आगे कहता है Sindhu की death हो गई है कब Sindhu की death होई है 31st of July 31st of July 2012 ठीक है the partnership deed provided on the following terms क्या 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 बोता है question ने जब इसकी death हो रही है तो क्या क्या terms है Goodwill is valued at 2 years purchase of average profit of last 3 years ठीक है Goodwill हमे calculate करनी कैसे Goodwill calculate की जाएगी average profit into 2 years ठीक है और average profit उसमें हमें दे रखे हैं कितने हैं 80,000 है 80,000 है तो Goodwill कितनी आ गई एक लाग 60,000 आगे इसे आग वर्किंग नोट नमबर वन का भी नाम दे सकते हैं क्योंकि यह calculation आगे चलके करनी ही है ठीक है इसके आगे देखें question ने कहा है His share of profit till the date of his death was to be calculated on the basis of sales उसका जो profit है क्योंकि साल तो खतम नहीं हुआ है बीच में उसकी death हो गई है तो उस कैसे निकाला जाएगा on the basis of sales निकालने को बोल रहा है वो और आगे कहता है sales for the year ended 31st March 2012 amounted to 8 lakh rupees ठीक है यानि पिछले साल का क्योंकि यहां पर यह date क्या है एक चार बार पिछले साल की अगर बात करें तो पिछले साल की sales कितनी थी 8 lakh रुपे थी from the date of 1st of April to 31st July 3 lakh है इस साल की sales question ने हमें कितनी given दी है इस साल की sales दी है sales है इस साल की हमारी रुपीज 3 lakh ठीक है यह इस साल की sales है इस साल में कितना यह इन चार महीनों की sales है April, May, June और July की sales है पिछले साल पूरे साल भर की sales कितनी थी 8 lakh रुपे थी आगे question कहता है the profit for the year ended 31st March 2012 पिछले साल का profit भी कितना था दो लाख रुपे का profit था अच्छा यह बात उसने हमें क्यों दी है देखिए उसने यह चीज हमें इसलिए दिये मैं एक्चल में दूसरा calculate भी कर रहा हूं उसका profit का हिस्सा भी मैं निकाल रहा हूं यही पर working note बना रहा हूं ठीक है आप देखिए अगर बात करें पिछले साल की timeline को मैं थोड़ा छोटा करता हूं ठीक है ना अगर बात करें एक चार ग्यारा सेंग एक अत्यस तीन बारा तो सेल्स कितनी थी रुपीज एट लाइग यह सेल्स थी और इन सेल्स पर profit कितना था रुपीज टूल है तो इससे क्या आ जाएगा हमारे पास इससे हमारे पास आ जाएगा gross profit कह दो या profit ratio आ जाएगी profit ratio ratio on sales कि ratio क्या थी profit की किस rate से profit कमाते है क्योंकि इस साल हमें किवल sales दी है profit नहीं बताया हमें तो profit चाहिए तो कहता है अगर 2,00,00 रुपाय कमा रहे हो कितनी sales पर 8,00,00 पर तो यह कितना rate of return आ गया कितना profit आ रहा है सहाब यह तो सीधा आ गया कितना प्रतिशर्ट बताइए 25 परसेंट ठीक है तो 25 परसेंट आर्ण करते हैं तो आप कह सकते देर्फोर profit for the period 1st April to 31st July 12 यह भी 12 है कितना हो जाएगा is equals to sales into 25 परसेंट sales कितनी है तीन लाग रुपए तीन लाग पर 25 पर प्रतिशत का profit ठीक है तो profit कितना है यह profit for period this month या आप इसे कह सकते हैं 4 months का profit है पूरे साल का profit नहीं इस बार हमने पिछले question की थे कुछ ऐसे भी जैसे question number 53 था उसमें वो profit साल भर का था तो मुझे फिर उसके period का निकालना पड़ा था मैंने 5 by 12 किया था वहां पर ठीक है पांच महिने का निकालने के लिए इसी बार गिवन ही चार महिने का profit आगे question कहता है interest on capital was to be provided at the rate 6% per annum interest on capital के लिए वर्किंग नोट बना लो जैसे यह वर्किंग नोट बन गया हमारा interest on capital at the rate क्या percentage देना है हमें हमें देना है उसको at the rate 6% पर एनम 6% पर एनम के हिसाब से देना है तो 6% पर एनम कितना हो जाएगा देखें जरा हमारे पास इसकी capital है देखो सिंदु सिंदु रिटायर हुआ है ना एक लाग बीस हजार की capital की एक लाग लाग के बीस हजार गुना में 6% पर सिक्स परसेंट तो पूरे साल का होगा यह तो इसकी death के बाद तो इसका हिसाब करना है तो capital हम हटा देंगे तो क्योंग चार महीने का इंट्रेंस देना है हम इसे ठीक है जी एक लाग बीस हजार पे 6% ट्रेट से देना है कितने दिन का चार महीने का तो मैंने क्या कर दिया अमाउंट बताये मुझे कितना आएगा यह कितना बता रहे है 2400 रुपए ठीक है 2400 रुपए नहीं देता हूं मैं 2400 ठीक है आगे चले आगे कहता है according to Sindhu's will the executor should donate his share to matri chaya and orphanage for girls तो एक NGO है orphanage है girls के लिए उसमें इसके executors इस amount को donate कर देगे यह किसमें लिखा है इसकी will में लिखावा है तो यह value बन गई ठीक है ना कि society के लिए girls orphanage girls के लिए कुछ help करना चाहता है ठीक है आगे कहता है prepare Sindhu's capital account to be rendered to his executors also identify the value highlighted तो value की हमने बात कर ली executors sorry उसका capital account बना देते हैं जो उसके executors को देना है हमें जो पैसा देना है executors को उसमें कितना पैसा मिलेगा executors को through his capital account वो calculate करना है यानि कुछ नहीं करना capital बनाना है तो capital अब मैं इस राहूल और कमलेश का नहीं बना रहा हूं एवल Sindhu का capital account बना रहा हूं क्योंकि उसी का capital account मांगा है उन्होंने चलिए तो capital account बनाए हम सिंदू का Sindhu's capital account सबसे पहले तो लिखें by balance brought down ठीक है जी ओपनिंग balance कितना है एक लाख 20,000 का था अभी देखाए था हमने एक लाख 20,000 अच्छा पूरा format नहीं रहा हूं amount column अलग से नहीं बना रहा हूं आप समझना है यह amount column है यह amount column है particular date आप डाल देंगे यहां पर किसके डालेंगे एक अप्रेन 2,000 12 की डालेंग क्योंकि opening capital था ठीक है इसमें क्या क्या हुआ इसमें उसे profit का हिस्सा मिला profit का हिस्सा जा partner को मिलेगा तो क्या entry आएगी by pnl suspense account कितना हिस्सा मिला profit में उसको हमने निकाल लिया उसका हिस्सा नहीं उसका हिस्सा नहीं निकाला हमने काम करो यह 75,000 तो टोटल profit आया है मैं कहा निकालो मैंने इस पहले निकाल लेना चाहिए था चलो यहां निकालता हूं मैं इसके बाद निकाल रहा हूं यहां पर यहां निकालके दिखाएता हूं बाद में तांडर्यर्ड है ठीक है चार महिने का प्रॉफिट उसमें इसका इसका इसा फिस का हिस्सा तो हो 3 by 10 ठीक है तो 3 by 10 आप कीजिए कितना अमाउंट आए का मुझे बता ही कितना बता रहे है 22 500 ठीक है रुपी इस 22 500 बाइस पांचो आ गया चलिए तो यह अमाउंट यहां देते हैं 2522 500 प्राफिट का हिस्सा दे दिया हमने उसको और वर्किंग नोट आप दिखा सकते हैं वर्किंग नोट का पार्ट है इसको आप कोशिश कीजिएगा आपके बस स्पेस हो तो नीचे लिख ली गए मैंने यह टोटल प्राफिट निकाल के छोड़ दिया था अच्छा एक प्र प्रीमियम फॉर गुडविल की बात करें तो हमने टोटल गुडविल निकाल ली है एक लाग साथ हजार में अब उसका हिस्सा कितना होगा शेयर ऑफ गुडविल की बात करें मैंने यह भी पूरा नहीं निकाला मुझे यह लिखना चाहिए था यह टोटल निकाल लिया था अब उसका शेयर भी निकालना था शेयर ऑफ गुडविल और सिंदू है ठीक है देखिए एक लाग साथ हजार तो टोटल गुडविल है उसमें इसका हिस्सा कितना है थ्री बाए टैन अच्छा यह देंगे कौन यह देंगे रिमेनिंग पार्टनर राहोल एंद कमलेशन से स खोड़ा सा इस बार मैंने दोनों से कितना कितना मिला मैंने लिखा ही नहीं कि मुझे अंके बनाने लिए इसलिए मैंने प्रीमिम कितना मिलेगा ठीक है तो कर दिचिए 16000 को 3 से मिल्टिप्लाए और मुझे बताए कितना माउंट आएगा क्या पॉइंट में आ रहा है है हमने बाटना है नहीं आप तो सीधा कर दीजिए तो पुइंट में नहीं आ रहा है बाट के मत दिखाओ देखो मैं क्या एंट्री कहना चाह रहा हूं प्राफिट कहा हो गया इंट्रेस्ट कपिटल दें उसे हम हैं कि इंट्रेस्ट कपिल अकाउंट पर थे इसके बाद देखे बैलेंस हीट प्राफिट या रजार तो नहीं पढ़ा वह b히 देना होगा उसे हमें तो देखिए बैलाश में आभी तो नहीं है एक लौन सिंदू का थो लौन को लौन धे राखता हमने तो नो हो खतम कए मैं सिंद फ्लॉं कि इतनी का लुह ठाड आठा हमने भी जी लॉन से नहीं पाईस से यह सब देना है और यह उस्से वाप्स लेना है अच्छ लाइबिनिटी साइड में जञनरल दे रख़ा है जञनरल इसे प्रिटेल अच्छ तो अब काम कीजिए दोनों साइट को टोटल कर लीजिए उसका अकाउंट जो उसके एंजेक्विटर्स को हमें धेंडवर करना है वह हमारे पास आ गया है तो पहले तो लाइबिल्टी साइट टोटल कीजिए आप कितना अमाउंट आ रहे हैं यह मुझे बताई है किसे ने किया है 200 में से 20,800 तो यह कितना आ गाएगा हमारे पास टू सिंदूज एक्जेक्विटर्स उसके एक्जेक्विटर्स को कितना जाएगा एक लाख बन्तब 20 अटादो इसमें से 75 बच गए एक लाख 75,900 ठीक है जी तो यह हमारे पास अमाउंट आ गया जो उसकी एक्विटर्स को हे वही क्वेशन ने मुझसे मांगा था बाकि सब क्या है हमारे वर्किंग नोट्स हैं बस यह ध्यान रखेगा इस प्रॉफिट को यही नीचे कल्कुलेट कर लीजेगा और उसका शेयर बुडविल भी यहां बुडविल के नीचे कल्कुलेट कर लीजेगा मैंने बस टोटल लिकाले थे पहले पूरा नी निकाला था यह वाला वर्किंग नोट ठीक है तो इन दोनों को आप महीं शिफ्ट करेंगे ठीक है चलिए तो इसके बाद हम नेक्स क्वेशन पर चलेंगे 56 है अब नेक्स क्वेशन होगा हमारा 57th question आप इसे जल्दी से लॉट डाउन कर लीज हैं उनके लिए आपको कुछ डिटेस बताता हूं हमारे चैनल का नाम है sr accountancy classes ठीक है YouTube के हमारा चैनल है sr accountancy classes के नाम से यहां पर आपको हमारी सारी वीडियो का access मिल जाएगा ठीक है जो भी हम वीडियो अप्लोड करते हैं YouTube पर आपको यहां मिल जाएगी sr accountancy के नाम से सर है तो Facebook पर भी सर्च कर सकते हैं इसी नाम से इसके बाद आप जब वीडियो देखते हैं हमारे उसमें कोई concept आप समझ रहे हैं या फिर question कोई कर रहे हैं और उसमें आपको कोई doubt है कोई query है तो आप मुझे YouTube पर ही नीचे वीडियो जब देखते हैं आप तो नीचे YouTube पर comment column आ सकते हैं ठीक है अगर आप मुझे contact करना चाहें तो मैं आपको अपना number देता हूं 92610047 आप इस नंबर पर मुझे call कर सकते हैं WhatsApp करना चाहें तो इसके लिए यही number है इसके बाद एक important चीज़ है आप नहों के लिए आप हमारे चैनल को subscribe ज़रूर कर लीजेगा जो हमारा YouTube चै वीडियो करते हैं उसका notification आजाएगा आपको automatically अगर आपने चैनल को subscribe किया हुआ है तो ठीक है यानि आपको बार-बार time waste नहीं करना पड़ेगा जाकर देखने में कि हमने कोई नया video upload किया है ने किया आपको notification आजाएगा alert आजाएगा ठीक है इसके बाद आप जो हमारी वी sequence में नहीं है हमें पता ने लग पाता कि chapter 2 है इसके बाद chapter 2 में question number 4 कहा मिलेगा question 3 के बाद तो इसका solution क्या है आप जब videos को देखते हैं हमारे चैनल पर तो चैनल में पहले playlist पर आईए playlist में chapter wise, syllabus wise आपके अलग-अलग बने में है playlist और उसमें आप सारी videos sequence में हैं आपको time नहीं लगेगा जादा आप playlist के थूँ हमारी videos को वहाँ पर देखिए ठीक है इसके बाद एक important चीज़ हो रहा है आप नहों के लिए अगर आपको हमारी videos पसंद आती है हम जो पढ़ा रहे उसमझ में आता है तरीका तो आप हमारे complete courses के लिए assess ले सकते हैं उसके लिए आपको क्या करना होगा आपको मुझे इस number पर contact करना होगा आप WhatsApp भी कर सकते हैं मुझे और मैं आपको procedure समझा दूगा कि किस तरीके से आपने हमारी videos का assess मिल पाएगा आपको चली ठीक है मुझे कई बाते बतानी थी अब हम आगे चलेंगे इसके बाद